हलो आप रिवन मलकम बैक तुमा यूटुब चैनल हर्सकेजट गाइस जितने भी रभी तेजा सरकेफ हैने और अगर आप टाइगर नागेश और रॉय के ओफिशल ट्रेलर का वेट करें तो गाइस फाइनली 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 इंडियास के बिगिस्ट थीफ यानि की टाइ लिट्रली गाइस यह ट्रेलर इतना इंप्राइसिव है क्योंकि जहां पर आप लोगों को एक्षन सस्पेंस मिस्टीरियास मतलब की मार धड़ इतना मतलब की इस तरह से क्रियेट किया गया है कि कही ना कहीं आप लोगों को शॉक्ड करने वाला है गाइस अगर आप यह ट् कब वोनोंने मतलब की किस तरह से यह सारी चीज़े किया मतलब की जो ट्रेलर का एवरी सीन आप उठा कर देख लें कहीं ना कहीं आप लोगों को एक अलग ही लेवल का इंक्राइबल लोगीगा उसी से साथ साथ एक इंगेजिंग पॉइंट हैगा कि यार एक्षुल में यह यह विजन किस टाइप का होने वाला है इसकी आप डायलोग डिलेवरी देख लीजेगा मुर्ली सर्मा का जो मुझे काम लगा है उसी के साथ अनूपम खेर का जो कॉम्प्लिकेटेड जो क्यारेक्टर लगा न वो कहीं न कहीं काफी तगड़ा होने वाला और जो की काफी इ एक्ट्रेलर में इजली भोच पूरी में बोलतेगों नजार आ रहे थे एक्च्वल में जो हंडी लेंगवेज ना भाई जो हंडी लेंगवेज जो की साभी लोगों को समझ में आती है जैसे कि आप लोगों को पता है के जीएफ का ओरेनल हंदी वरजन और एक गोल्ड माइ आप लोगों को टाइगर नागेश्वार रॉय मूवी और इस ओफिशल ट्रेलर में देखने को मिलेगा जो कि कहीं न कहीं काफी फैंस को मतलब कि इंडियन स्नेमा को मिस नहीं करना चाहिए जो कि काफी बैलूबल लग रहा है इंडियन स्नेमा को जो कि काफी जल्दी 20 ओक्ट ट्रेलर आप लोगों को देखने में कैसा लगा और आपके क्या उपीने ने इसके ऑफिशल ट्रेलर के बारे में अक्शन सीक्वेंस के बारे में जो कैमेस्ट्री बताई गए ट्रेलर के बारे में और ये घोचपूरी डवीन के बारे में भी अपने उपीने में कॉमेंट श सब्सक्राइब कर लिए जिससे कि आपका भाई इंसपार्ड और मोटीवेट होता चलिए मिलता है नेक्स वीडियो में फिर से एकनी अपडेट के साथ अब तक के लिए जै भारत